फ्रेंड्स, आज मैं कुछ टिप्स ट्रिक्स के साथ बनाने वाली हूँ यूनिक तरह से मूली के स्टफ पराठे। इसकी दोनों ही लेयर में मूली की जो स्टफिंग में वो ऐसे चिपक के आती है कि मानो ये अलग अलग पराठे बनाए गए हो, लेकिन एक ही paratha हमने इसको बनाया है। और फ्रेंड्स, इसे आप चाहें बच्चों को या बड़े को एक रोल की तरह भी दे सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बड़े मिक्सिंग बाउल में एक बाउल गेहूं का आटा निकाल लिया है, इसे हमने छान लिया था। इसी गेहूं के आटे में मैं दो टेबलस्पून बेसन डाल देती हूँ। बेसन हमारी जो मूली की नमी होती है उसको सोख लेती है, इससे क्रिस्पीनेस आती है पराठे में। स्वाद के अनुसार नमक डाल देती हूँ और इसमें अब मैं डाल रही हूँ अजवाइन। अजवाइन को क्रश करके डालना होता है। जो हमारी मूली है वो काफ़ी बादी करती है। अगर आप अजवाइन डाल के पराठे बनाएंगे तो मूली बिल्कुल भी बादी नहीं करेगी, बिल्कुल नुकसान नहीं करेगी, आप इसको डेली खा सकते हैं। इन सब चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। इसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका आटा गूँथ कर तैयार कर लेती हूँ। थोड़ा सा सॉफ्ट डो बनाना होता है क्योंकि हमें इसके अंदर स्टफिंग भी करनी होती है, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो जो है थोड़ा सॉफ्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं। हल्का सा घी से भी इसको ग्रीस कर लेते हैं, बिल्कुल चिकना कर लेते हैं। डो को अच्छे से मलना होता है। बिल्कुल तैयार है। इसे ढककर साइड से सेट होने के लिए छोड़ देते हैं, तब तक स्टफिंग तैयार करेंगे। तो स्टफिंग के लिए यहाँ पे हमने मोटे वाले कद्दूकस से कद्दूकस की हुई मूली ली है, अच्छे से कद्दूकस करके रखा है। अब हमारी एक और ख़ास ट्रिक है जो मूली के परांठे बनाने में काम आएगी। सबसे पहले हम मूली को अच्छे से निचोड़ लेते हैं, इसका सारा पानी, इसकी सारी नमी हम बिल्कुल अलग बाउल में निकाल लेते हैं, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। ऐसे ही दूसरे प्लेट के भी जो मूली है उसे भी अच्छे से कद्दूकस करके निकाल लेते हैं बाउल में। ये हमने बाउल में निकाल लिया। अब इसमें हम डालते हैं कुछ मसाले, लेकिन सबसे पहले हम डाल रहे हैं इसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं गरम मसाला, फिर अमचूर पाउडर भी हमने डाल दिया है और ये हमने थोड़ा जीरा पाउडर डाला है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और साथ ही साथ हम चाट मसाला भी इसमें डाल देते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें धनिया पत्ती डाल देते हैं ढेर सारी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इन सबको मिक्स करते हैं। आप सोच रहे होंगे हमने इसमें नमक तो डाला ही नहीं। हाँ फ्रेंड्स, स्टफिंग में नमक अभी हम नहीं डालेंगे, हम बाद में डालते हैं परांठे जब बनाएंगे तब। ऐसे करने से क्या होता है, स्टफिंग को आप पहले से भी बना के रख सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। वरना हमें क्या होता है, मूली की स्टफिंग तुरंत ही बना के तुरंत ही खानी पड़ती है। अब आप पहले बना दीजिए, पंद्रह मिनट बाद बीस मिनट बाद यूज़ कीजिए, आपकी स्टफिंग ऐसे ही रहेगी, बिल्कुल भी पानी नहीं छोड़ेगी। आटा सेट होने के बाद हमने इसकी लोई लेते हैं, मतलब दो पार्ट लेते हैं, जैसे लोई बनाते हैं, दो इक्वल साइज़ के पार्ट लेके इसकी दो इक्वल साइज़ की लोई हमने बना ली है। स्टफिंग को हमने ढक के रख दिया था क्योंकि हम दो मिनट बाद अभी उनका यूज़ करेंगे, पाँच दस मिनट बाद। इसको अभी हम बेल लेते हैं। दोनों ही जो लोई हमने बनाई है दोनों को हम रोल करते हुए इक्वल साइज़ का बेल लेते हैं। अभी मीडियम साइज़ में बेलते हैं, पूरा हमें अच्छे तरीके से अभी इसे नहीं बेलना होता है, वो जब हम स्टफिंग फिल कर देंगे उसके बाद हम इसको बेलेंगे।
इसी सेम साइज़ का हम दूसरी भी लोई को बेल लेते हैं। रेसिपी एंड तक देखना, मुझे उम्मीद है आप सबको ये अच्छी लगेगी, तो कमेंट्स में भी बताना आपको ये कैसी लगी। ये हमने रोल करके इनको बेल लिया है। अब इसके बाद इस पर हम थोड़ा सा ऑयल लगाते हैं, तो एक स्पून ऑयल से इसे ग्रीस करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा ये ग्रीस कर दिया। अब जो स्टफिंग है वो हम इसमें बीच में चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। बस इसके कॉर्नर्स छोड़ देंगे ताकि हम दूसरी लेयर को इसके ऊपर चिपका सकें, बाकी चारों तरफ इसकी फैला देंगे। अभी भी हमने नमक नहीं डाला, डाला है स्टफिंग में, ये बात का आप ध्यान रखिए। हमें कब डालना है वो मैं अभी आपको बता दूंगी। अच्छे से हमने यहाँ पे स्टफिंग को फैला दिया, हल्का सा टैप कर देते हैं ताकि ये सेट हो जाए। अब इसमें हल्का हल्का हम नमक डाल देंगे ऊपर से। ऊपर से डालने से क्या होगा, हम जब भी जो paratha बनाएंगे उसके ऊपर डालेंगे तो हमें स्टफिंग में नमक पहले से डालने की ज़रूरत नहीं है। स्टफिंग अगर आपकी बच भी जाए तो आप रख सकते हैं, उसे बाद में यूज़ ले सकते हैं। इसके ऊपर से भी हम थोड़ी सी स्टफिंग डाल देंगे। और फिर हमने ये बारीक कट की हुई हरी मिर्च ली है, थोड़ा सा हरी मिर्च को भी हम लगा देते हैं, इससे थोड़ा चटपटा टेस्ट आता है जो खाने में अच्छा लगता है। कुछ धनिया पत्ती भी डाल देते हैं गार्निशिंग के लिए। ये हमने कर लिया है परफेक्टली। अब इसे कवर कर देते हैं हम दूसरी लेयर से, अच्छे से साइड से हम इसे प्रेस कर लेते हैं अच्छी तरीके से, इसे टैप कर लेते हैं और फैला लेते हैं स्टफिंग को प्रॉपर। हर तरफ से हम स्टफिंग को जो है वो फैला देते हैं, हाथों से भी प्रेस करते हैं। देखिए अब हम इसे सूखे आटे में डिप करेंगे। सूखे आटे में दोनों तरफ से हम इसको डिप कर लेते हैं। अब हम एक चकले बेलन पे थोड़ा सा धनिया डालते हैं, ऊपर से भी धनिया डालते हैं, जैसे कि इसमें क्या है, इसका देखने में भी ये अलग तरीके से लगता है। ये आपके ऑप्शनल है, अगर आप ऊपर से धनिया नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसको हम रोल कर लेते हैं अच्छी तरीके से। बिल्कुल स्टफिंग हमारी सेट हो गई है, चारों तरफ फैल गई है और हमने इसे पतला अच्छे से रोल कर लिया है, बेल लिया है। तवे को हमने पहले ही गैस पे गरम करने रख दिया था, तवे पे डालते हैं। अच्छी तरीके से इसको पचाना होता है, सेकना होता है एक तरफ से, फिर हम पलटते हैं और दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेकते हैं। ऐसा करने से क्या होता है, paratha खुलता नहीं है, प्रॉपरली सेट होके अच्छे से सिक कर तैयार होता है। घी लगाते हुए दोनों तरफ से पलट पलट के इस पराठे को हम सेक लेते हैं। गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी होने तक इस पराठे को हमें सेकना होता है। याद रखिए, जब हम बिना घी के इस पराठे को तवे पे डालते हैं तो अच्छी तरीके से जब ये सिक जाए थोड़ा थोड़ा तभी आपको पलटना होता है। इससे क्या होता है, paratha टूटता नहीं है। अब हमने दोनों तरफ से इसे प्रेस करते हुए अच्छी तरीके से सेक लिया है। बिल्कुल परफेक्ट मूली का जो paratha है वो बनकर तैयार हो चुका है, दोनों तरफ से सिक चुका है। तो इसको हम प्लेट में निकाल के सर्व कर सकते हैं। ये पराठे को अब हम सर्व करेंगे। इसकी स्टफिंग प्रॉपरली सेट हो गई है। मैं आपको खोलकर भी दिखा देती हूँ। वाओ, इसको आप रोल बना सकते हैं या आप इसे दही और अचार के साथ सर्व कीजिए, इसे रूखा खाइए, बहुत ही टेस्टी ये paratha बनकर तैयार है। हर एक इंच पे इसकी स्टफिंग जो है प्रॉपरली सेट हो चुकी है। दोबारा से मैं आपको इसे खोल कर दिखा देती हूँ। ये था मेरा मूली का स्टफ paratha. उम्मीद है ये नई रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट्स में बताना कैसी लगी। जाते जाते मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलना, क्योंकि मुझे उम्मीद है आपको ये अच्छी लगी है। कमेंट्स में बताना। मैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। Bye bye.